Hello दोस्तों, नमस्कार, जय माता दी। हमारे sugar kitchen and health tips channel पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। और मैं ASHA RANI आज शुगर वाले भाई बहनों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आई हूँ। आज मैं ऐसा जूस लेकर आई हूँ जो शुगर में फाइबर और इम्यूनिटी का अच्छा स्रोत है। जी हाँ दोस्तों, शुगर वालों को इम्यूनिटी की कमजोरी हो जाती है और पेट भी साफ नहीं रहता और इम्यूनिटी भी कमज़ोर हो जाती है। इस जूस को आप इसी प्रकार बनाएं जैसे आज मैं बनाऊंगी। यह जूस फाइबर और इम्यूनिटी का बहुत अच्छा स्रोत माना जाता है। यह जूस आपके पेट के लिए भी फायदेमंद होगा, आपका पेट साफ रखेगा। जूस बनाने से पहले तमाम शुगर व बीपी वाले भाई बहनों से विनती करती हूँ कि नियमित दोनों समय सैर जरूर करें, 45 मिनट सुबह, 45 मिनट शाम को, और अपने खान पान का विशेष ध्यान रखें क्योंकि शुगर में खान पान विशेष महत्व रखता है। आइए बनाते हैं फाइबर और इम्यूनिटी से भरपूर जूस। जूस बनाने के लिए सबसे पहले ये देखिए, एक गिलास गाय का दूध जो हमने गर्म करके मलाई उतार के रखा है, ये ठंडा हो चुका है। और इसके लिए एक कटोरी पपीता जो हमने छील के साफ करके बारीक टुकड़ों में काट के रखा है। और इसके लिए 10-15 गिरी अखरोट की लेंगे। ये देखिए, इसको रात को पानी में भिगो देना, ये हमने रात को पानी में भिगो कर रखी। ये देखिए, अब जूस बनाते हैं। सबसे पहले एक कटोरी पपीता जार में डाल लेंगे। ये देखिए, अब ये दूध इसको भी हम जार में डाल देंगे और ये अखरोट गिरी। और ध्यान रहे इसमें किसी भी प्रकार का मीठा नहीं डालेंगे। अब जूसर बंद कर देंगे। अब ये देखिए हमारा जूस बिल्कुल तैयार है। अब इसको हम गिलास में डाल देंगे।
यह देखिए हमारे शुगर वाले भाई बहनों के लिए जूस बिल्कुल तैयार है, जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा और बहुत ही स्वादिष्ट होगा और बहुत जल्दी बन जाता है। आप इस जूस का किसी भी समय बेफिक्र होकर सेवन कर सकते हैं, यह आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। और धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल पर बने रहें, नई नई जानकारी पाते रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय माता दोस्तों।